नमस्कार दोस्तों, हार्दिक स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार हमारे चैनल Sanatan Dharm Ka Sansar पर। दोस्तों, शादी होने के बाद महिलाओं को पांच चीजें मायके से ससुराल में नहीं लाना चाहिए, इससे पति की बर्बादी हो जाती है, घर में आती है दुष्ट गरीबी। दोस्तों, हर लड़की को एक ना एक दिन शादी करना ही पड़ती है और उसे अपने असली घर जाना ही पड़ता है। लेकिन क्या आप जानते हैं, शादी होने के बाद मायके से इन पांच चीजों को ससुराल में नहीं लाना चाहिए, इससे पति का धीरे धीरे खत्म हो जाता है, आपसी रिश्ते बर्बाद हो जाते हैं, पति पत्नी में झगड़े होना शुरू हो जाते हैं और बात तलाक तक पहुंच जाती है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो डालें उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए जानते हैं दोस्तों, नंबर वन, मायके से बुरी संगत को लेकर ससुराल में कभी प्रवेश नहीं करना चाहिए। अक्सर कई गलत माएँ अपनी बेटियों को ससुराल के प्रति बुरी संगत में चुगली आदि में गलत रास्ता अपनी बेटियों को बताती है। याद रहे, घर की बहू को मायके की बुरी बातों को लेकर ससुराल में प्रवेश नहीं करना चाहिए, इससे रिश्तों का अंत हो जाता है और स्त्री के चरित्र पर लोग गलत उंगलियां उठाते हैं। ऐसे में स्त्री को ससुराल में अपमान का सामना करना पड़ता है। चाणक्य कहते हैं, गलत संगत का असर एक ना एक दिन जरूर रंग लाता है, इसीलिए ससुराल में अच्छी बातों को लेकर ही घर में प्रवेश करे। ऐसा करने से आपके साथ में महालक्ष्मी भी प्रवेश करेगी। माता लक्ष्मी आपका हमेशा अच्छा ही सोचेगी दोस्त। तो नंबर टू, मायके से घर की बेटियों को चाकू, छुरी, धारदार नुकीली चीजें लेकर ससुराल में नहीं जाना चाहिए, इससे उल्टा आपके ससुराल में नकारात्मक ऊर्जा, मार काट, झगड़े आदि प्रवेश करेंगी और आपके मायके नाम बदनाम होगा। आप कोई भी ऐसा काम ना करें जिसके कारण लोग कहें कि मायके की बुरी संगत का असर है, क्योंकि चाकू छुरी प्रेम का प्रतीक नहीं होती। इससे आपके पति के साथ झगड़े, तलाक जैसी नौबत आ सकती है, रिश्ते टूट जाते हैं। दोस्तों, नंबर थ्री, शादी होने के बाद महिलाओं को अपने मायके का धन ससुराल में नहीं ले जाना चाहिए, इससे धन लक्ष्मी का अपमान होता है और आपके पति मान सम्मान कम होने लगता है। ऐसी पत्नी के पति को लोग बुरी नजरों से देखते हैं, इसीलिए ऐसा काम कोई भी शादीशुदा महिला ना करे। दोस्तों, नंबर फोर, शादी होने के बाद महिलाओं को मायके से भगवान की कोई भी प्रतिमा कभी ससुराल में लेकर नहीं जाना चाहिए, इससे उल्टा मायके में गरीबी का सामना करना पड़ता है, घर की लक्ष्मी रुष्ट हो जाती है। दोस्तों, नंबर फाइव, मायके वालों को बार बार बेटी के घर पर नहीं जाना चाहिए, इससे आपकी मान सम्मान की हानि हो सकती है और आपको भी एक ना एक दिन लज्जित होना पड़ सकता है। दोस्तों, अगर आपको जानकारी पसंद आए तो एक सब्सक्राइब तो बनता है और हमारी वीडियो को लाइक जरूर करें। जय माता लक्ष्मी, जय माता दी।